हेलो फ्रेंट्स महुरा जनों श्वागत है आपका अमारी चैनल दिलिप टेलर शान बूटिक में फ्रेंट्स आज की इस वीडियो में हम देखेंगे सिंपल कूर्ती की कटिंग किस तरीके से करनी है लंबाई इसकी 36 इंच की है, चेश्ट 38 इंच, कमर 34 इंच, हिप 42 इंच का है, शोल्डर 15 इंच, सामने का गला 7 इंच और पिछे गला 8 इंच का है यह पूरा मेजर्मेंट बॉड़ी से लिया गया है, किस प्रकार से कटिंग करनी है, चलिया देखते है आप सबी के काम को असान वराने के लिए दिलिभ टेलर इंच बॉटिक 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 ब्लाऊच ओफ के paper cuttings बनाता है अगर आपको भी fitting में समस्या आती है, cutting आपके समस्य बाहर है, तो आप देलिभ टेलर इंच बूटिक से paper cutting मंगा कर अपनी यह doświad कर कर सकते है दिलिव टेलर्स पेपर कटिंग आपको Amazon पर या फिर डारेक्ट हमारे WhatsApp नंबर से ओडर करके आप मंगा सकते हैं अगर आप लोग एक बड़े मश्टर की तरह कटिंग और सिलाय सीखना चाहते हैं तो हमारे online classes को जोईन कर सकते हैं अधिक जयनकारी के लिए दिलिव टेलर्स मोबाईल लैप आप जरू डाउंडूड कीजिए लिंक आपको मिल जाएगा डिस्क्रिप्शन पर सिलाय से जुड़ी धेर सारी वीडियो स्प्रे में देखने के लिए इस चैनल को आप सस्क्राइब कीजिए नीचे रैड बटन को हाफ इंच बड़ा रखते हैं अब इसके बाद देखना शोल्डर का मिजरमेंट लेंगे तो शोल्डर बॉड़ी के नाप पर 15 इंच का है और पीछे का गला हमें 8 इंच डीप करना है तो हम ना पहले क्या करेंगे 15 का हाफ करके साड़े साथ पर निशान लगाए और उसके इसके बाद यहां पर एक इंच शोल्डर को माइनस कर देंगे इस तरह से अगर यही कहला 9 इंच 10 इंच डीप होता तो 1.5 इंच भी माइनस कर सकते हैं अब यह जो निशान है साड़े 6 का यह नीचे भी लगाएंगे इस तरह से इन दोनों निशानों को स्केल से मिला लेते ह है मिलाने के बाद यही पर बात आती है आर्म होल निशान की तो 38 इंच चेस्ट है बाडी मेजर्मेंट है दो इंच हम प्लस कर लेते हैं उल्ली 40 के हिसाब से 6 इंच पर आर्म हुल का निशान लगा लेते हैं ठेक है, यह निशान लगाने के बाद, यहाँ पर हम चेस्ट का मेजरमेंट लेंगे, तो चेस्ट कितना है, 38 इंच का, जान देना, बॉडी मेजरमेंट होने की वज़े से 3 इंच की लूजिंग दे रहे हैं, तो यह हो जाएका 41, अब 41 इंच का चौंथा इससा कितना होगा, य लाए मारजी अलग होता है, यह करने के बाद, अब ही हम ना, शोल्डर पर रखेंगे टेप, और कमर और हिप कहां पर मेजर करना है, उसके लिए निशान लगाएंगे, तो यह इस प्रकार से, शोल्डर पर हम टेप रखते हैं, कमर इसमें हम नापेंगे, साड़े 14 इंच प यह निशान वेरी कर सकते हैं, जब आप बोडी मेजरमेंट लेंगे, तो इन सब चीजों पर फोकस करना है, और उसके बाद हम लगा लेंगे निशान टोटल लंबाई का, तो टोटल जो लंबाई हमारी है, वो 36 इंच की है, और एक इंच का मारजिन लेंगे, तो 37 पर यह न अब यह नीचे का जो निशान है, यह हमने फोल्ड करने के लिए लिया है, अब यही पर हम मेजरमेंट डालेंगे, तो ध्यान देना, चेस्ट का तो हमने कल्कुलेशन कर लिया, कमर पर आते हैं, 34 इंच का कमर है, नॉर्मल फिटिंग के लिए यह आप तीन इंच लूज करके, तो यह होगा 37, 34 प्लस 3, यह तीन इंच लूजिंग हो गई, अब 37, मतलब 37 का चौथा हिस्सा कितना होगा, यह होगा 79, निशान लगा दिये, अब 1.5 इंच का हमें सिलाई मार्जिन अलग से देना है, यह निशान लगा दिये, अब आते हैं, हीप पर, हीप इसमें 42, 12 इंच का, अब ध्यान रखना, हीप कोई भी साइस का अब बना रहे हैं, तो उसमें सिर्फ 2 इंच की लूजिंग देनी है, तो यह हो जाएगा 44, अब 44 का चौथा हिस्सा लेंगे, यह होगा सिधा सिधा 11 इंच, और हीप पर हमेशा यह ध्यान रखना, सिलाई मार्जिन भी एक इंच का ही लेना है चाहिए कोई भी साइस हो, तो इन निशानों पर थोड़ा सा गौर का है, अब जितना मिजरमेंट हमने यहाँ पर लिया है, देखिए 11 इंच, तो यहाँ पर आकर के दामन का निशान भी 11 इंच पर लगा देते हैं, नीचे, और एक इंच का यहाँ प मिला दे, अब यह इस तरह से इन निशानों को मिला करके, पूरा चेस्ट कमर तक ड्रॉप कर लेना है, यह हो गया, अब यहाँ पर उपर के साइड आते हैं, सबसे पहले आर्म होल को डाउन करते हैं, हाफ इंच अंदर की तरफ डाउन करेंगे, इसकेल से मिला देंगे, यह ऐसे, अब इसके बाद, यहाँ पर एक इंच की दूरी से आर्म होल की गोलाई देंगे, बिलकुल करीब से, तो ध्यान देना, यह फ्रंट पल्ले की गोलाई बनेगी, यह इस तरह से राउंट करना है अब बैक पार्ट का गोलाई देने के लिए पौन इंच का डिस्टेंस लेंगे, यह ऐसे, और यहाँ से इसकी गोलाई स्टार्ट करेंगे, और चेस्ट की तरफ जाकरके हलो कासा डाउन करके इस तरह से इसको राउंड देना है, ठीक है, इससे आपके आर्म होल की यह चीज बताया है, जो लोग हमें फॉलो करते हैं, आप शोल्डर को डीप गला होने पे इस तरह से गले की तरफ डाउन करें, बाकि सभी पेटन्स में आप आर्म होल की तरफ डाउन करें, अब गला यहाँ पर लेना है, धाई एंच का, यह इस प्रकार से, जैसे आपने सा सामने का गला आपको देखना पड़ेगा, यह इस तरह से पहले गहराये देखते हैं, तो 7 इंच गहरा है, साथ इंच यह आपसे अपसे तो 3 इंच का लेए, इसमेल से इन निशानों को मिला लेते हैं, अब आपको सामने गले में, जो भी शेव देना है आप असानी आ पर द देखर करके बता रहा हूं कि यह वीडियो मैं वीगिनर्श को टार्गेट करते वह बना रहा हूं तो सबी चीजें सिंपल तोर की बता रहा हूं यह गोल गला हो गया अब ये इतना करने के बाद आपका बेसिक जो प्रोसेस है सिंपल कूर्थी का वो होता है complete अब ही चलिए करते हैं इसकी cutting और cutting करने के बाद पीछे का पल्ला देगे तो ये इस प्रकार से आपको cutting करके सामने और पीछे का पल्ला अलग-अलग कर लेना है ठीक है अब देखिए ये है सामने का पल्ला इसमें सबसे पहले सोल्डर को छोंटना है फिर आर्म होल को छोंटना है ये जो cutting मैं paper पर बता रहा हूँ आप direct कपड़े पर apply कर सकते हैं paper पर मैं इसलिए बता रहा हूँ कि आप भी इस प्रकार से फर्मा बना के रच सकते हैं अगर आप दिलिप टेलर शेंड बुटिक से ready suit के paper cutting समंगाना चाहते हैं इस तरह से गले की भी cutting हो गई अब यह आपका प्रेंट पार्ट रेडी इसको अलग रखते हैं बैक पार्ट में क्या तरना है कि एवल गले का शेप देना है ठीक है तो यह जो बैक पार्ट है इसमें हमें पीछे का गला आठ इंच रखना है आठ इंच रखने के लिए यह आप इस प्रकार से नाप लें और उसके बाद एक स्केल लेकर के यहां पर हम सिंपल चौकोन गले का शेप दे देते हैं या फिर आप कोई भी गला प्रेटन यहां पर बनाना चाहें बना सकते हैं तो यहां पर फैलाओ पोने तीन इंच रखेंगी और इस प्रकार से मिला देंगे आप यहां पर जो भी श और अस्तिन की जो कटिंग है आफ सेसे बिथा करें सर्च करें देख सकते हो मैंने अस्तिन कटिंग के ऊपर में इन्कलूड करने से समय थराब होता है तो यह मैने नहीं किया अगर यह सिंपल पूर्ती की कटिंग आप लोगे को पसंद आई है तो वीडियो को लाइक करें श हैं